हरिओम फ्रेंड्स, राधे राधे। कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल HARI OM HARE KRISHNA पर। तो जो मैं बात करने जा रही हूँ वो है माघ मास के शुक्ल पक्ष की जया एकादशी के बारे में। जया एकादशी का भी नाम है और आपको पता है माता पार्वती का भी एक नाम जया है। तो इस जया एकादशी के व्रत की विधि विधि तो सेम है जैसे हर एकादशी में होती है कि आपको भगवान विष्णु, श्री कृष्ण, लड्डू गोपाल की पूजा करनी है, उनको पुष्प समर्पित करना है, फल लगाने हैं, आरती करनी है, भोग लगाना है और फिर जितना हो सके तुलसी दल तो आपको समर्पित करना ही है और जितना से ज़्यादा से ज़्यादा हो सके आपको भगवान की पूजा करनी है और उनका नाम जप करना है। नाम जप में क्या करना है पता है आपको? वो मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय। तो इस तरह से आपको भगवान की उस दिन आरती, पूजा, आराधना करती है, करनी है। चलिए अब बात करते हैं उस इस एकादशी के व्रत से मनुष्यों के ब्रह्म हत्या जैसे पाप भी नष्ट हो जाते हैं और इस व्रत को करने से लोगों को कभी प्रेत योनि में नहीं जाना पड़ता। तो इसकी कथा बताते हुए भगवान बोलते हैं, एक समय की बात है, स्वर्गलोक में देवराज इंद्र राज्य करते थे। देवगण सभी पारिजात वृक्ष के साथ में सभा में सब नृत्य गान कर रहे थे। उसमें जो विशेष गंधर्व थे वो गंधर्व थे पुत्र पुष्पसेन, चित्रसेन तथा उसका पुत्र। की पुत्री जो मालिनी थी, मालिनी से एक कन्या उत्पन्न हुई, उसका नाम पुष्पवंती था। और माल्यवान जो पुष्पदंत के पुत्र था, दोनों में आपस में परस्पर का आकर्षण था। दोनों इस वजह से वहाँ पे नृत्य नहीं कर पा रहे थे। कभी उनका ध्यान भंग हो जाता, कभी नृत्य रुक जाता, तो कभी उनकी साधना रुक जाती। इस बात को इंद्र ने उनको अपना अपना अपमान समझा और उन्हें श्राप दे दिया कि तुम जाकर प्रेत योनि में पड़ो और पिशाच हो जाओ। जब वो दोनों प्रेत योनि में चले गए, भयंकर दुखों का भोग करने लगे, तो उन्हें अपने पापों का स्मरण हो आया और उन्होंने पिशाच पिशाची ने आपस में बात करके कहा कि पता नहीं हमने कौन सा ऐसा पाप किया है इतना भयंकर कि हमें नरक के इतने सारे दुख भोगने पड़ रहे हैं। इंसान को कोशिश करके पापों से बचना चाहिए। इस प्रकार चिंता मग्न हो वो दोनों सूखते जा रहे थे। दैव योग से एक दिन उन्हें जया मास की जया जया एकादशी, जो माघ मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी है, उस तिथि को उनका वो सुयोग पड़ा। उस दिन उन्होंने व्रत रखा, निराहार व्रत रखा। उन्होंने फल जल कुछ भी ग्रहण नहीं किया, जलपान तक भी नहीं किया और वे निरंतर पीपल के वृक्ष के नीचे बैठे रहे। और पीपल के नीचे बैठते बैठते उनको सूर्यास्त हो गया, उनके प्राण लेने वाले रात भी उपस्थित हो गई, उन्हें नींद भी नहीं आई, वो कोई भी सुख न पा सके। सूर्योदय हुआ, द्वादशी का दिन आया। उन पिशाचों ने द्वार पिशाचों ने द्वार जया नाम के व्रत का पालन किया, रात्रि जागरण किया। उस व्रत के प्रभाव से भगवान विष्णु की शक्ति से उनकी पिशाच योनि दूर हो गई और उन्हें पुनः गंधर्व योनि प्राप्त हुई। तो इस तरह से जब उन्होंने गंधर्व योनि प्राप्त की, उन्हें वही स्फूर्ति मालूम हुई, वही अलंकारिता। तो उसके बाद वे इंद्र के पास गए और उन्हें प्रणाम किया। तो इंद्र ने पूछा कि तुम्हें बोलो कि तुम्हें ये कैसे प्राप्त हुई? तो उन्होंने बोला कि हमें भगवान श्री कृष्ण, भगवान विष्णु की कृपा और जया एकादशी के फल से ये पुण्य प्राप्त हुआ है। तो फिर इंद्र ने उनको अपना सुधा पान कराया और फिर वो लोग वहीं पे रहने लगे। जो लोग एकादशी के व्रत में तत्पर और भगवान श्री कृष्ण के शरणागत होते हैं, वो हमारे भी पूजनीय है। इस तरह से इंद्र ने बोला और भगवान श्री कृष्ण बोलते हैं कि हे राजन, लोगों को अपने पापों को काटने के लिए जया एकादशी का व्रत करना चाहिए। जिसने जया एकादशी का व्रत किया, उसने सब प्रकार के दान दे दिए और सब अनुष्ठान कर लिया। इस तरह से इस जया एकादशी के व्रत का पुण्य है। तो फ्रेंड्स, आपने देखा कि कितने भयंकर पाप भी इस जया एकादशी के व्रत को करने से कट जाते हैं। इस व्रत के साथ साथ आपको भगवान को तुलसी दल समर्पित करनी है और श्रद्धा भाव से, भले ही आप कुछ कर पाए ना कर पाए, लेकिन श्रद्धा भाव से आपको भगवान के नाम का स्मरण करना है, जप करना है। और अगर आप ये करेंगे तो पापों से मुक्त हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, 12 फरवरी को इस जया एकादशी के व्रत को रखना ना भूलें। अपना भी ध्यान रखें, अपने परिवार का भी ध्यान रखते हैं। मिलिए फिर किसी दूसरे वीडियो में। हरिओम फ्रेंड्स।